Good morning everyone, I am Dr. Hidayuthullah, urology consultant. आज मैं आप लोगों को किडनी स्टोन्स के बारे में थोड़ी चीज़ें बोलना चाह रहा हूँ, जिसमें आपको जो पेशेंट्स को प्रॉब्लम्स रहते किडनी स्टोन्स के बारे में, उसके इलाज के बारे में, पेशेंट्स क्या तकलीफ़ से हमारे पास आते, ये चीज़ों के बारे में आपको थोड़ा नॉलेज शेयर करना चाह रहा हूँ। तो ज़्यादातर पेशेंट्स जो किडनी स्टोन्स या किडनी के बाहर अगर स्टोन आके अटक गया तो बहुत से पेशेंट्स हमारे पास इमरजेंसी में पेन के साथ आते। पेन जो है राइट या लेफ़्ट साइड किडनी के एरिया से होते हुए ब्लैडर के एरिया तक, पेशाब की थैली तक हमारे को पेन रहता और पेन बहुत सीवियर रहता। ये पेन की वजह से थोड़े थोड़े पेशेंट्स में पेशाब में ब्लीडिंग भी हो सकती, पेशाब में जलन हो सकती और थोड़े पेशेंट्स में सीवियर वॉमिटिंग्स शुरू हो जाते। कभी कभी अगर पेशेंट डायबिटिक है या उनकी इम्यूनिटी कम है, जिसकी वजह से बुखार भी थोड़े पेशेंट्स में आ सकता। तो ऐसे पेशेंट्स फर्स्ट हमारे पास जब आते हैं इमरजेंसी में या हमारी क्लिनिक में, तो हम लोग उनको पहले पेन किलर्स दे के थोड़ा उनकी तकलीफ़ दूर करते हैं। उसके बाद थोड़े इन्वेस्टिगेशंस पूछते हैं हम लोग, जैसे कि एक अल्ट्रासाउंड स्कैन, जिसमें हमारे को बेसिक इन्फॉर्मेशन कहाँ पे है स्टोन, कितने हैं स्टोन और किडनी की हालत क्या है, किडनी के आसपास कुछ इन्फेक्शन है, किडनी के अंदर कुछ इन्फेक्शन है, ये चीज़ें हमारे को मालूम होती हैं। दूसरा जो है एक्सरे। एक्सरे में हमारे को इलाज करने के लिए, कौन से किस्म का इलाज करने के लिए थोड़ा इन्फॉर्मेशन मिलता, जिससे समझिए स्टोन कितना बड़ा है और कहाँ पे है पोजीशन, किडनी पे है, किडनी से निकल के पाइप में अटक के है या पेशाब की थैली में है, ये चीज़ें थोड़ा मालूम होते हैं। और थोड़े स्टोन्स हमारे को एक्सरे में दिखते हैं, थोड़े स्टोन्स हमारे को एक्सरे में नहीं दिखते, जिससे भी हम लोग डिसीजन ले सकते हैं कि कौन से किस्म का इलाज इनके लिए बेस्ट है। तीसरा जो इन्वेस्टिगेशन पूछते हैं हम लोग, पेशाब का मुआयना। पेशाब के मुआयने में खून जा रहा है या पस जा रहा है, जिसकी वजह से उनको बुखार आ रहा या ब्लड जाने की वजह से पेशाब लाल आ रहा है, ये चीज़ें हमारे को पेशाब के इन्फेक्शन, पेशाब के टेस्ट से मालूम होता। चौथा जो टेस्ट हम लोग पूछते हैं वो ब्लड टेस्ट है, वो है renal function test. Renal function test में किडनी कैसा काम कर रही, किडनी का क्रिएटिनिन क्या है, किडनी दोनों किडनी सही तरीके से काम कर रही या और कुछ इमरजेंसी है, समझिए क्रिएटिनिन थोड़े पेशेंट्स का बढ़ जाता, वैसे सिचुएशन में पेशेंट को जल्द से जल्द इलाज करना ज़रूरी रहता, नहीं तो पेशेंट्स कभी कभी डायलिसिस पे भी जा सकता।
और ये सिंपल टेस्ट हो जाने के बाद, हमारे को कहाँ पे स्टोन है मालूम होने के बाद, we will suggest them treatment. अगर समझिए स्टोन 5 mm, 6 mm छोटे स्टोन्स है, ये क्या दो स्टोन्स है जो आके रास्ते में, पेशाब के रास्ते में अटक के है, तो ज़्यादातर 90% लोगों में दवाइयों से इसका इलाज कर सकते हैं। अगर बड़ा स्टोन है, 10 mm, 12 mm, 15 mm स्टोन है और किडनी में बहुत ज़्यादा सूजन है, इन्फेक्शन है, पेशेंट डायबिटिक है, हाइपरटेंसिव है, तो ऐसे पेशेंट्स में बेहतर रहता इलाज करा लेना। पूरे पेशेंट्स देखिए, हर पेशेंट को एक ही हिसाब से इलाज नहीं कर सकते। बहुत से लोग बाहर दूसरे किस्म के इलाजा चूज़ करते, एलोपैथी नहीं जैसा, जिसमें क्या है पूरे पेशेंट्स को साइज़ ना साइज़ देखते, ना उसका पोजीशन देखते, ना कुछ, सबको एक ही किस्म का इलाज दे देते। वैसा करने से बहुत से पेशेंट्स हमारे पास पूरी किडनी ख़राब कर लेके, किडनी पूरी इन्फेक्शन से सड़ा लेके आते रहते हैं। तो प्लीज़ अवॉइड करिए, सही इलाज करा लीजिए और जो भी है पहले एक ओपिनियन डॉक्टर से, किडनी स्पेशलिस्ट से, यूरोलॉजिस्ट से लीजिए, लेके उसके हिसाब से, उनके सजेशन के हिसाब से ट्रीटमेंट फॉलो करिए। और जो इलाज रहता, इलाज कई किस्म का रहता, जैसा मैं बोला 90% ऑफ the small stones, छोटे जो स्टोन्स रहते हैं, हम लोग पेशेंट के रिपोर्ट्स के हिसाब से डिसाइड करते हैं ये पेशेंट मेडिसिन में ट्राई कर सकते हैं, 10 दिन या 15 दिन हम लोग मेडिसिन ट्राई कर सकते हैं। अगर नहीं, बड़ा है स्टोन, कहाँ पे है उसके हिसाब से इलाज रहता। अगर किडनी में है, उसका साइज़ क्या है, कितने स्टोन्स है, उसके हिसाब से किडनी के ट्रीटमेंट्स रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल समझिए एक पेशेंट को 3 सेंटीमीटर का या 30 mm का स्टोन है किडनी में, तो उनके लिए बेस्ट रहता PCNL बोल के प्रोसीजर। PCNL procedure में हम लोग बैक साइड से छोटा होल करके किडनी के अंदर जाके किडनी के जो स्टोन्स है पूरे छोटे छोटे पीसेस करके वो पीसेस को खींच लेते हैं। That is called PCNL, percutaneous nephrolithotripsy. दूसरा जो प्रोसीजर है URSL। URSL कब करते हैं? किडनी से पेशाब की थैली के बीच में अगर कंकर आके अटक गया तो पेशाब के रास्ते से जाके छोटा कैमरा डाल के वो कंकर को पीसेस पीसेस करके निकाल लेते, ज़रूरत के हिसाब से स्टेंट डालते हैं। तीसरा जो प्रोसीजर कॉमनली करते हैं, अगर समझिए कंकर पेशाब की थैली में आके अटक गया तो उसको सिस्टोलिथोट्रिप्सी बोल के प्रोसीजर करते हैं, जिसमें पेशाब की थैली के अंदर जाके कंकर के पीसेस करके खींच लेते।
और कई किस्म के सर्जरीज़ है, मतलब हंड्रेड्स ऑफ सर्जरीज़ है। मैं आपको सिर्फ बेसिक 3 सर्जरीज़ के बारे में इसमें बता रहा हूँ। और एक प्रोसीजर है जिसमें बग़ैर सर्जरी के, मतलब ESWL बोल के शॉक वेव लिथोट्रिप्सी बोल के रहता है, जिसमें बाहर से हम लोग कंकर को शॉक्स देते, शॉक्स दे के उसके पीसेस करते, मगर उसके लिए भी स्टोन का साइज़, स्टोन कितना सख्त है, ये चीज़ें देखना ज़रूरी रहता, वो हमारे को रिपोर्ट्स से मालूम होता। और ये है basic surgical treatment. Thank you.